बिप्रम्री संक्रूनि मच्णों, चैसे हां इतर रहल? अब हमारी श्वर्टिया की दूर्पर चुकी है? अभ हम हमारे बड़े परैस्व स्टार्ट करते हें, आज हम पार्ट देरा पढ़िए हमारा स्वास्त है, इस पार्ट में हम बताया गया है कि हमें हमारे शरीर को किस प्रकाल स्वास्त रुखना चाहे हैं और हमें किनकिन साउधानियों को ध्यान रुखना चाहे हैं, अब हम पार्ट पढ़ना स्वास्त करते हैं, स्वास्त मन वा म मन भी अच्छा रहे हैं, हमारा मस्तिष्क भी अच्छा रहे हैं, तो इसके लिए हमारे स्वस्त, हमारे शरीर का स्वस्त होना जरूरी है. शरीम की स्वस्त तरह इसके लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, स्वच्चिता करना रहना चाहिए, मिकलब साम सिफाई का ध्यार रिपना चाहिए, संतुलित आखार लेना चाहिए, और नेमिक रूप से व्याया करना चाहिए, स्वच्चिता केवल शरीर तक ही सिमित नहीं होत हमें हमारे आसपास, हमारे खर्फी स्वचिता पर की धान लेना चाहिए हमारे वस्त भी साफ होना चाहिए, हमारा घृर भी साफ होना चाहिए और हमारे आसपास का बातावरन भी साफ होना चाहिए यदि हमारा शरी स्वस्त है और हमने वस्त मेले पहन रखे तो मैरी मिल्लख कंदीयर मेरा स्वास्वी अथि पेहन रखे, रंज हमें तक मनलब रहे चाहिए अब हमें कंदियर कप्ड़े पेहनदे हैं, तो क्या हम प्लब हम, बिलस्व मेरे स्वास्थ रहे रहे, नहीं रख सकते हैं मतलब भजन को भी हम साफ कर सकते हैं, पानी को भी हम छान लेते हैं, अबाल लेते हैं, बहुत सारी पीदिया हैं, इससे हम पानी को साफ कर लेते हैं, फेंडर लगा लेते हैं, किन्तु यदि वायू दूशित हो जाए, हमारे आसकास की हवा दूशित हो जाए, उससे साफ करना आप इतना आसान नहीं है, गर के आसपास पूरी सफाई की प्रथया, पूरी सफाई रखनी चाहिए, पूड़ा करकड, उले दान नालियों में नालियों पी स्वच्छ रखना चाहिए, अगर आपके नालिया गंदि होगी, इसमेल आईडी तो पूरी हवा में होगी और हवा स तक पूच जएगी, इसलिए हमेज़ान आजबस के सवाई का विध्यान रहना चाहेए, इसि प्रकार भोजन, पानी की स्वच्चता भोष्टिता का भी ध्यान रहना चाहेए, मतलब आपका भोजल और पानी स्वच्छ हो और पॉस्टी हो वेसानी की गंदा पानी पी रहे हैं, या गंदा भोजल कर रहे हैं, सड़ाववजल हैं, बासी भोजल हैं उससे भी आप स्वस्तित नहीं रह सकते हैं जल हमारे जीवन के लिए अत्यात आउशक करता है, हमारा जीवन जल पर ही निर्बार है, मतलब हम बिना पानी के लिए जीवित नहीं रह सकते हैं, इसलिए जल शुद्ध नहीं होगा, तो हम बिमारों के, इसलिए स्वच्छ पानी पीना चाहिए, खुला पे रखा हुआ पान करना चाहिए, भोजन सर्मधा संतुलित हो, मतलब ऐसा भोजन जिसमें हमारे शरीर के लिए आवशक सभी तत्व, सभी पोस्टिक तत्व होने चाहिए, जिसमें अनाज, फल, दूद, सबजियां, सुखे मेवे आजिचाति भोजन होना चाहिए, यदि आप अन्डा मास मशल सभी के सेवह से बचा जाए तो बहुत अच्छा है, पांसा हार नहीं करना चाहिए, वैसे संतलिक आखर में इन अन्डा भास मशली को शामिल किया दता है यह आवशन नहीं है कि आप मेंगे फल और सबज्या लाकर खाएं, किसी लोग किनी किश्रिकायत होती है कि हम कैसे खाएं, फल बहुत महेंगे हैं, सबज्या बहुत महेंगी हैं, तो ऐसा नहीं है, बहुत सारे एससी सीजे भी हैं, जो मोसम के असाब से आती हैं, और मोसम के योग है, अगसरत करनी चाहिए, योग करना चाहिए, इससे हमारा शेरी स्वस्त्र रहता है. इसका मतलब है निए कि आप टैबर्ड, मतलब टैबर्ड, ग्रिगेट खेलेंगे तब भी बयाया होगा. अगर आपके पास टाइम में तो आप ये कर सकते हैं, अगर आपके पास टाइम नहीं है, तो आप दोडने जाना, मतलब नमट कर गुनना, टेहलना और दोडना या कि खेलों भाग ले सकते हैं, जिनसे भी परियाप्ति व्याया होजाता है. यदि यह नहीं हो सकें, तो सुर्य दर से फोपुर किसी बागों दीचे में भूने जाएं, महा की हर्याली और खुले वातावरं में आपका मन प्रसंद चित होगा. बाग पढ़िचों में हरे प्रक्ष खुले, खिले हुए फोल, उन पर मन राते हुए पक्षी, इतनी आधी देखकर आपका मन्चानत होगा और प्रसंद होगा. प्रात्ना का सुष धनको जीवन को शक्ती प्रिदान करता है, बहतास्य तब सुख उटकर दखुलना चाहिए प्रात्ना करनी चाहिए. सुर्योदे का जर्शन इसने देखा है, उसके आनद का आपक वही कर सकता है, बन्तब जो सुर्योदे के नाय उठता है, उठता है, वही उस आनद का आपक कर सकता है, बाजार में बिखने वाले कटे फटे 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 फटो और खुली मिठाईयों का सेवन नहीं करना जाते है मक्षर, मक्षी, मक्षाATA हमारे स्वासत्रें अटा के बड़े शत्तियाइक गंतगी में होता है और कंतगी फेलएं सिम्ख्याह बहुत जादर बढ़ Brexit मक्षी वनके को पहुंचाती है अता और हमें बिमार करती है मक्षी मच्छरों से खसरा, ज़र, बेजा, ठै creepy आधी प्राहना तरोग होते हैं अता हमें इन्हे पनपने नहीं देना चाहिए आसपास गंदीगी नहीं रखना चाहिए और इसे बचने का प्रयास करना चाहिए अती उत्तम होगे हमारे आसपास खरी जगर में आपको आगर में गुलाब, गेदा, मुल्ब, मेंदी, छोटे-छोटे फिलों के उरक्ष लगाए इससे नहीं केवर वादावरन अच्छा होगा वादवाई भी सुगंदीद होगी और आगर तुलसी का बोदा स्वस्त के लिए स्वस्त रहने के लिए सफाई, संधुनित, आहा, व्याय, पैसास, अपने रहन सेंने साध्य और का पालन करफोड़ता से करना चाहिए खाने पीने, सोगने और जागने का समय निधारित होना चाहिए मतलब हमारा जो खाने का नहीं में वभी निशित होना चाहिए जिससे सुबह नाश्ता करने के बाद बाराए को से खाना हा लेना चाहिए शाम को सूरी अस्त होने के पहले खाना खाना चाहिए सुबह जल्दी जाना चाहिए, शाम रात में जल्दी सो जाना चाहिए तो यह नियम बालन करने चाहिए इससे स्वास्त तो ठीक रहता ही है, समय का सदुप्यों भी होता है, यदि आप जालती रुखते हो तो आपको काम करने की ज़़ी जादर लायम मिल जाता है अगर दर्मन स्वास्त होगा तो विचार पे अच्छा उस्पन होगे, अच्छे विचार से अच्छे सरित्र का निर्माण होता है शरी स्वास्त रहने से चित्त प्रसंद रहता है, उमकर उल्ला से भड़ा रहता है, हर काम करने में मन लगता है, होड़ कोई भी काम में कठी नहीं लगता अच्छा स्वास्त जीवन की मूल नी दी है, मतलब आप स्वास्त है तो आपको हर काम उच्छा लगेगा आप स्वस्त हैं तो आपको सब्चीज इंची लगी है, किसी भी प्रकार की उदास इंता को जीवन को खत्रे में डाल सकती है, मतलब आपको उदास नहीं रहना चाहिए, प्रसंद रहना चाहिए, प्रसंद रहने के लिए आपको स्वस्त रहना जरूर लिए आपको, अगर तो पुछ रह सकते हैं नहीं रह सकते हैं इसलिए हमें हमारे स्वास्ते का ध्यार रखना चाहिए और अच्छे स्वास्ते के लिए गरों के आसपास घर में और अपने शरीर की सच्छेता कर ध्यार देना चाहिए इस पार्ट को अच्छी से पढ़ना है, इसके शाब्दार के लिखने हैं और इसका भुटबक करना है।